What's up everyone, मैं मुरावल और यह है All About Guitar Guys, welcome back to another episode जिसमें आप सिखेंगे आज चार नए basic chords जो की हैं C major, D major, A major और yes, the G major chord तो चलिए C major chord से शुरुआत की जाए C major chord एक बहुत ही common chord है जिसे हर गाने में use किया जाता है C major chord बजाने के लिए आप सबसे पहले अपनी 3rd finger को रखेंगे 3rd fret पे 5th string पे उसके बाद आप 4th string पे जाएंगे अपनी 2nd finger को रखेंगे 2nd fret पे इसके बाद एक string सोड़ते हुए हम सीधे जाएंगे 2nd string पे 1st fret पे जहांपे हम रखेंगे अपनी 1st finger C major chord में आप सारी की सारी strings बजाएंगे C major chord सिखने के बाद चलिए आगे बढ़ते हैं अपने D major chord की तरफ D major chord बजाने के लिए आपको सबसे पहले अपनी 1st finger को 2nd fret पे रखना है 3rd string पे उसके बाद आपकी जो 3rd finger है उसको रखना है आपको 2nd string की 3rd fret पे और lastly आपको जो 1st finger है उससे रखने आपको 1st string की 2nd fret पे तो इस तरह से आप D major chord को बकड़ेंगे लेकिन आप 6th और 5th जो strings है उसे ना बजा करके बाकी सारी strings को आप बजाएंगे एक chord को बजाने के लिए हमारे पास 2 तरीक है पहला तरीका यह है कि हम अपनी 1st, 2nd और 3rd finger को एक साथ 2nd fret पे रखें 4th, 3rd और 2nd string पे कुछ इस तरह से यानि कि हमारे जो 1st finger है वो जाएगी 2nd fret पे 4th string पे 2nd finger जो है वो हमारे जाएगी 3rd string पे 2nd fret पे और जो हमारे जो 3rd finger वो भी जाएगी 2nd fret पे लेकिन 2nd string पे इस chord में हम जो 6 string यानि की E string उसे छोड़ते वे बाकि सारी के सारी पांचों strings को हम जाएगे दूसरा तरीका यह है कि हम सिर्फ अपनी 1st finger को लेंगे इसका जो यह 1st part है उसे यूज करते हुए एक केपो या फिर सिर्फ वही पार्ट को यूज करेके सारी की साथी 4th, 3rd, 2nd string को एक साथ प्रेस करेंगे 2nd fret पे कुछ इस तरह इससे फाइदा ही होगा कि हमें 3 fingers की ज़रत नहीं है लेकिन इससे एक नुकसान ये भी है कि हम अपनी 1st string को नहीं बजा पाएंगे इसलिए अगर आपके गाने में 1st string की ज़रुरत ना हो तो आप सिर्फ एक finger से बजा सकते हैं अगर ज़रुरत है तो आप तीनों finger का यूज कीजी लास ली आता है हमारा G major chord इसे भी बजाने के दो तरीके हैं पहला एक G basic chord दूसरा एक G full या फिर एक advanced level का chord G basic chord बजाने के लिए हम सबसे पहले अपनी 2nd finger को लेंगे 3rd fret पे 6th string पे उसके बाद हम अपनी 1st finger को लेंगे 5th string पे 2nd fret पे इसके बाद हम कुछ strings छोड़ते हुए सीधे जाएंगे 2nd string पे जहां पे हम रखेंगे हमारी 3rd finger को 3rd fret पे इस G major chord में हम सारे के सारे strings को बजाएंगे G major का advanced level chord पकड़ने के लिए हम फिर से एक G major का basic chord पकड़ेंगे लेकिन इस बाद हम अपनी 4th finger को रखेंगे 3rd fret पे 1st string पे इसके बाद हम फिर से सारे की सारे strings बजाएंगे G major chord कई गानों में यूज किया गया है और अगर आप western music में रॉक सुनते हैं तो Guns N' Roses का Paradise City गाना है उसका जब इंट्रो है वो G major chord से ही बनाया गया है आज के लिए बस इतना है अगर आपको एक content अच्छा लगा तो प्लीज इस चैनल को subscribe करें इसे like करें और share करें उन लोगों को जिसे इस lessons की खासकर जरूरत है तो guys अगले वीडियो में जब आप से मिलूँगा तब मैं लेके होगा कुछ नए minor chords जो की basic level के ही होंगे तब तक के लिए आप practice करते रहे है and I'll see you guys the next time